नमस्कार दोस्तों, आप सभी को स्वागत है इस चैनल में। दोस्तों, आपने अक्सर अवश्य ही देखा होगा कि जो इंसान अच्छे होते हैं, दिल के सच्चे होते हैं, उनके जीवन में औरों की तुलना में ज्यादा दुख चिंताएं आते हैं, उनका जीवन उतना ही कठिन भरा होता है। यदि आपने इस चीज को देखा हो, आपने भी इस चीज को जरूर पाया होगा कि लोगों जिंदगी बुरे काम करने वालों की तुलना में काफी कठिन होती है। यह आपने निश्चित रूप से सोचा होगा, इसलिए चलिए आपको इसके पीछे छुपे एक रहस्य बात बताते हैं। तो चलिए वीडियो को लेट न करते हुए आपको एक पुराणों में वर्णित एक कहानी सुनाते हैं, जो आपको बताएगा कि हर जीव को उसके काम के अनुसार फल मिलता है। अगर कोई अच्छे काम करता है तो उसे अच्छे फल मिलते हैं और बुरे काम करे तो दुख। बुरे काम परिणाम बुरा ही होता है, जिसके कारण इस तरह के सोच रखने वाले इंसान अपने जीवन में दुखी ही होते हैं। दोस्तों, एक गांव में दो आदमी रहते थे। एक बहुत आस्तिक था और हर दिन मंदिर जाकर भगवान की पूजा करता था, लेकिन दूसरा आदमी जो नास्तिक था, हर दिन मंदिर जाता था और वह वहां से धन चुराकर जूते, चप्पल और दाल खरीदता था। एक दिन गांव में भारी बारिश हो रही थी और मंदिर में एकमात्र पुजारी था। नास्तिक आदमी मंदिर गया और सब कुछ चुराकर वहां से चला गया। उस समय एक आस्तिक व्यक्ति भी मंदिर गया और भगवान की पूजा करने लगा। मंदिर के पुजारी ने उसे उसी समय देखा और उसे चोर समझा। वह गांव के बाकी लोगों से बचकर भागने लगा। वह वहां से टकरा गया और घायल हो गया। मंदिर में चोरी करने वाला व्यक्ति आस्तिक को मिला। कल्प बीतने पर भी करोड़ पाप कर्म से नष्ट नहीं होते। जब दोनों मर गए, आस्तिक व्यक्ति ने यमराज से पूछा कि उसके साथ ऐसा क्यों हुआ। यमराज ने कहा कि अगर तुम पर झूठा आरोप लगाया गया तो तुम मर जाओगे, लेकिन तुमने अच्छे काम किए तो बच जाओगे। यमराज ने कहा कि उसके भाग्य में एक राजा बनना लिखा था, लेकिन उसने अपने पापों के कारण वह सिर्फ एक छोटे से चोर बन गया। मित्रों, शास्त्रों में कहा गया है कि पाप कर्म के बिना भोगे गए करोड़ों का नाश नहीं होता। अगर कोई पाप करता है तो आज वह खुश हो सकता है, लेकिन कभी-कभी उसे अपने पाप का फल भुगतना पड़ेगा। यह भी एक कहानी है कि एक बहुत पापी व्यक्ति एक रास्ते से जा रहा था और उसे बहुत सारा सोना मिल गया। उसी रास्ते से एक अच्छे आदमी जा रहा था, उसे एक कांटा लग गया और वह जमीन पर गिर गया। उस स्थान पर कुछ लोगों ने सोचा कि यह बहुत गलत हुआ और दोनों आदमियों के बारे में एक साधु के पास जाकर उस साधु से कहा।
साधु ने उस व्यक्ति से कहा कि पापी व्यक्ति का भाग्य में राजा बनना था, लेकिन उसके पाप के कारण अब उसे सिर्फ इतना सोना मिला है। उस भले और धर्मात्मा व्यक्ति के जीवन का आज आखिरी दिन था, लेकिन उसके अच्छे कर्मों की वजह से वह बच गया। क्या बुरे कामों से बच सकते हैं? शास्त्रों में कहा गया है कि हर व्यक्ति को अपने अच्छे और बुरे कामों का परिणाम भुगतना होगा। नेक कामों से अच्छे फल मिलते हैं और बुरे कामों से बुरे फल मिलते हैं। हमें अच्छे और बुरे दोनों कामों का परिणाम भोगना होगा। इसके आगे साधु महाराज कहते हुए फिर बोलते हैं कि कर्म की गति को समझना आसान नहीं है। इसका अर्थ यह है कि यह समझना बहुत मुश्किल है कि किस जन्म में हमने क्या किया है और उसका क्या फल मिलेगा। यह संभव है कि आपने हजारों जन्मों पहले किया होगा जिस पाप के कारण आज आपको इतना बुरा हुआ है। इसके अलावा आप शायद अनजाने में कुछ गलत किया हो जिसके बारे में आपको पता नहीं है। वह व्यक्ति उस साधु से फिर एक प्रश्न करते हैं कि क्या धोखा देकर किए गए पापों का परिणाम मिलता है। महाराज जी उस व्यक्ति से कहा, कर्म का सिद्धांत सटीक नहीं है। चाहे आप जानबूझकर करें या अनजाने में, अगर आप कुछ गलत करते हैं तो आपको उसका फल अवश्य मिलेगा। इसके लिए शास्त्र भी गहवाई देते हैं कि अगर आप अचानक आग को छुए तो आपका हाथ जलेगा ही। शास्त्रों में कई कहानियां हैं जो बताती हैं कि अनजाने में किए गए पाप का फल भी लोगों को मिला है। पांडवों के पिता महाराज पांडु की एक कहानी है कि उन्होंने एक हिरण को तीर मार दिया था। वे उस समय नहीं जानते थे कि एक ऋषि ने हिरण का रूप लिया था और उनको श्राप दे दिया था, जिसके कारण वे बाद में मर गए। सहस्त्रों के अनुसार क्षत्रिय राजाओं को शिकार करने की अनुमति थी और हिरण को मारना कोई पाप नहीं था, लेकिन पांडु को पता नहीं था कि वे एक ऋषि थे, इसलिए उन्हें इतना बुरा श्राप मिला कि वे मर गए। पाप से बचने के लिए क्या करें? श्रीमद् भगवद गीता में भगवान भी कहते हैं कि कर्म और उसके फलों को समझना बहुत कठिन है, लेकिन प्रत्येक व्यक्ति अपने कर्मों के फल अवश्य प्राप्त करता है। श्रीमद् भगवद गीता के अध्याय 18 में भगवान श्री कृष्ण ने कहा कि सभी धर्मों को छोड़कर मेरी शरण में आओ और मैं तुम्हें सभी पापों से मुक्त कर दूंगा। वह व्यक्ति को समझ में महाराज जी के बातों का समझ आ गया कि मैं इस जन्म में भले में अच्छा हूँ या अच्छा कर रहा हूँ, लेकिन ये जो मेरे साथ दुखदाई निराशाजनक परिस्थिति आ रहा है उसके लिए मैंने कहीं न कहीं किसी रूप में जाने अनजाने कुछ गलतियां किए होंगे।
बाहर व्यक्ति उस साधु महाराज को धन्यवाद कहा और कहा कि हे गुरुदेव, अब से मैं कभी भी अपने आप को कभी नहीं कोशूंगा और न ही दुख रहूंगा और न कभी अपने भीतर कोई तरह का नकारात्मक भावनाएं अपने अंदर आने दूंगा। दोस्तों, यह कहानी आपे सभी को कैसा लगा वीडियो पर कमेंट करके बताएं और यदि आपके भीतर भी कोई प्रकार के नकारात्मक भावनाएं अहित है तो उसे जितने जल्दी हो सके तो खत्म करे, खुद के भीतर सकारात्मक भाव भरे, अपने मेहनत से अपने खराब कर्मों को सुधारे, न कि खराब कर्मों के भरोसे बैठे रहे। इससे आपके हाथों में निराशा लगेगी ही लगेगी और उसके साथ आपका समय भी व्यर्थ होगा। आप उस समय को अच्छे चीजों को सीखने में, अच्छे कामों में लगा सकते हो। इससे यह होगा कि आपका मन भी शांत हो जाएगा इन सभी ख्यालों से और मन भी प्रशंस रहेगा, जीवन आनंदित होगा, भविष्य में इससे भी ज्यादा आने वाले दुखों से लड़ने का हौसला बढ़ेगा, स्वयं का आत्मगौरव बढ़ेगा। दोस्तों, यदि आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो तुरंत इस चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को ऑन करें। फिर मिलते हैं एक ऐसे ही कहानी को लेकर। धन्यवाद।